दोस्तों, यदि आप चाहते हैं पिछले साल की अपेक्षा इस साल हमारे गेहूँ की फसल से अच्छा रिकॉर्ड बम्पर उत्पादन हो, गेहूँ में दूसरी सिंचाई करते समय कौन-कौन सी ऐसी बातों को ध्यान में रखकर सिंचाई करनी चाहिए जिससे कि हमारी फसल की ग्रोथ अच्छे से करे, अच्छे से बढ़वार हो, अच्छे से कल्लों की संख्या हो। यदि आप किसान भाइयों अपने गेहूँ की फसल में दूसरी सिंचाई कर चुके हैं और अब आप खादों का प्रयोग करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको ऐसे तीन खास खादों के बारे में बताएंगे जिनका प्रयोग किसान भाइयों आप गेहूं की दूसरी सिंचाई के बाद करते हैं तो किसान भाइयों आपके गेहूं की फसल की जो ग्रोथ होगी, बढ़वार होगी, वो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी तरीके से होगी। आपके गेहूं में जो कल्लों की संख्या होगी किसान भाइयों बहुत ही बढ़िया और अधिक मात्रा में होगी। आपकी फसल में पीलापन होगा, हरियाली होगी और आपकी जो फसल है एक समान आकार से चलेगी। वह कौन से खाद है जिनको आपको डालना है, जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लें ताकि अगली और इम्पोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि गेहूं की फसल 40 से 45 दिन के अंतराल की होती है और इस समय पर किसान भाई हमारा जो गेहूं का पौधा होता है वो बहुत ही ज़्यादा व्यस्त होता है, क्योंकि जड़ों का विकास इस समय काफ़ी तेज़ी से हो रहा होता है। कल्ले की जो निर्माण की प्रक्रिया होती है हमारे गेहूं की फसल में, यदि इस समय पर हम अपने गेहूं की फसल में किसान भाइयों सही मात्रा में सही उर्वरक को डाल देंगे किसान भाइयों आवश्यकता के अनुसार हमारे गेहूं के पौधे को, तो हमारा गेहूं की फसल किसान भाइयों बहुत ही अच्छे तरीके से एक समान आकार में चलेगी। तो नंबर वन पर दूसरी सिंचाई करने के बाद आपको किस खाद का प्रयोग करना है, इसका नाम है यूरिया। किसान भाइयों, जब आप गेहूं में दूसरी सिंचाई करते हैं उस समय पर नाइट्रोजन किसान भाइयों हमारे पौधे को सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। यदि आप नाइट्रोजन डालेंगे तो आपके गेहूं के पौधे का वृद्धि विकास बहुत ही बढ़िया ढंग से होगा, फसल में आपकी हरियाली बनी रहेगी। यदि हम दूसरी सिंचाई पर यूरिया की मात्रा की बात करें तो आप लगभग 40 से 45 किलो के हिसाब से यूरिया का प्रयोग कर सकते हैं। नंबर दो पर किसान भाइयों आपको जिस खाद का प्रयोग करना है वह एक स्प्रे है, इसका नाम है एन पी के उन्नीस उन्नीस। इसका प्रयोग किसान भाइयों आपको दूसरी सिंचाई के बाद जरूर करना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों सभी प्रकार के मुख्य पोषक तत्व तो होते हैं वह पाए जाते हैं। जैसे किसान भाइयों 19% नाइट्रोजन, 19% फास्फोरस, 19% पोटेशियम पाया जाता है। इसको डालने से किसान भाइयों हमारे गेहूं की जो फसल है अगर दब रही होगी, फसल कमजोर होगी, ग्रोथ कम हो रही है, कल्लों की संख्या कम होगी, फसल में किसान भाइयों आप पीलापन होगा वह भी दूर हो जाएगा। हम मात-, मात्रा की बात करें तो एक किलो आप लगभग 120 लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर देना है। इसका रिजल्ट किसान भाइयों इस समय बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार देखा गया। साथ ही अगर आपके गेहूं की फसल किसान भाइयों कमज़ोर है, पौधों की संख्या कम है, तब आपको इसका प्रयोग तो ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि इसको डालने से आपके गेहूं में कल्लों का विकास तेज़ी से होगा, रुकी हुई ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, एक पौधे से अधिक से अधिक कल्ले नजर आएंगे।
आपका जो पूरा खेत है वो हरा भरा नजर आएगा, खेत पूरी तरह से गेहूं के पौधे से भर जाएगा। आपको जिस खाद का प्रयोग करना है इस समय उसका नाम है किसान भाई सल्फर। इसका भी प्रयोग आपको करना है। जब आपने पहली सिंचाई करी है फसल में तब भी आप सल्फर नहीं डाल पाए थे, तो आपको सल्फर का प्रयोग करना है। चाहे छोटे मोटे रोग हों आसानी से ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि सल्फर एक तरह से फंगिसाइड का कार्य करता है। किसान भाइयों, शुरुआती अवस्था से लेकर मध्य अवस्था तक हमारे गेहूं की फसल में सल्फर की पूर्ति हो, होनी चाहिए। यदि आप नहीं डालेंगे किसान भाइयों तो आपकी फसल में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इस समय आप सल्फर का भी प्रयोग ज़रूर करें। यदि हम सल्फर की मात्रा की बात करें तो आपको लगभग चार से पाँच किलो रखनी है और यूरिया में मिलाकर आपको इसका प्रयोग करना है। आप दूसरी सिंचाई के बाद इन तीनों खादों का प्रयोग किसान भाइयों तो इस साल गेहूं की फसल की जो ग्रोथ होगी वो पिछले साल के सभी रिकॉर्ड तोड़ देगी। साथ ही आपकी फसल में कल्लों की जो संख्या होगी बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। फसल के अंदर फसल हरी भरी एक समान होगी और भविष्य में आपको काफ़ी अधिक पैदावार निकाल कर देगी। तो दोस्तों, आप इस प्रकार से दूसरी सिंचाई करने के बाद इन तीन खास ज़रूरी खादों को लगाकर आप अपने गेहूं की फसल से बम्पर और शानदार उत्पादन ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जल्द ही मुलाकात हमारी अन्य वीडियो में होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर यदि पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।